हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नाजीस किचन, आज मैं बनाने वाली हूँ क्रिस्पी एग आलू पकोडा, जिसे आप इफ्तार में जटपट से बना सकते हैं चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं पैन में 2 टीस्पून ओईल ले मीडियम फ्लेम पर ओईल गरम होने के बाद, एक बारिक कटी हुई प्यास को डाल कर हलके से साथे करें पाउ टीस्पून हल्दी डाल कर अच्छे से मिक्स करें दो बड़े आलू को मैंने बॉइल कर लिया था अब इसे थोड़ा सा स्मैश करके इसमें डाल ले दो मिनिट अच्छे से फ्राई करें अब इसमें आधा टीस्पून लाल मिर्च, पाउ टीस्पून धन्या पाउडर, पाउ टीस्पून जीरा पाउडर, आधा टीस्पून नमत आधा टीस्पून चाट मसाला पाउडर डाल कर अच्छे से मिक्स करें आलू को अच्छे से मैश करते हुए एक बारी कटी हुई हरे मिट्स को डाले थोड़ा सा हरा धन्या डाल कर अच्छे से मिक्स करें और फ्लेम बन करते अब इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख दे मैंने यहां दो अंडों को बॉइल करके टू इक्वल हाफ्स में कट कर लिया है एक अंडे को अच्छे से फेट ले एक कप ब्रेट क्रम्स ले अलो अच्छे से ठंडे हो चुके हैं अब इसे हातों से मैश कर ले हाथों में आउइल अपलाई करने के बाद थोड़ा सा आलू लेकर हतेली पर इस तरीके से स्प्रेट करे अब इस पर कटे हुए अंडे को रख कर अच्छे से प्याक कर ले ध्यान रखे हमें अंडे को आलू से कम्प्लीटली कवर करना है आप देख सकते हैं कम्प्लीटली कवर होने के बाद ये कुछ इस तरीके से ओल शेप में नजर आएगा अब इसे अंडे में डिप करें और ब्रेट क्रम्ब से अच्छे से कोट कर ले सारे इसी तरीके से तयार कर ले मैंने डिप फ्राइ के लिए आईल गरम कर लिया है अब इसे डाल कर मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राइ करें खरीब तीन मिनिट के बाद आप देख सकते हैं लाइट ब्राउन कलर आ चुका है अब इसे दूसरी साइट फ्लिप करें दोनों साइट से गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है अब इसे निकाल ले चलिए इसे कट करके आपको इसका लुक दिखाती हूं इस मज़ेदार स्नैक को आप ज़रूर ट्राई करें जिसमें हमने ना बेसन ना मैदे का इस्तेमाल किया हैं इसे आप सास के साथ या फिर कोई भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं हमारा गर्मा गर्म एग आलू पकोड़ा खाने के लिए रड़ी है अगर आपको मेरी रेसिपीस अच्छी लगे तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन हिट करना बिलकुल ना भूलें